नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल कार क्वेस्ट में। मेरा नाम है विनय कंबोज और आज हम आए हैं Volkswagen Karnal में और आज हम बात करेंगे Volkswagen Polo G T की। अगर आप पसंद करते हैं गाड़ी ड्राइव करना और साथ ही आप चाहते हैं कि एक पावरफुल मशीन आप ड्राइव करें और साथ ही आपको सेफ्टी भी उसके अंदर मिले, तो आपके लिए polo G T एक बिल्कुल परफेक्ट ऑप्शन है इस सेगमेंट के अंदर। आज हम रिव्यू करेंगे इसी गाड़ी का एक डिटेल्ड वॉक अराउंड करेंगे, आपको बताएंगे कंप्लीट फीचर्स गाड़ी के बारे में। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको गाड़ी के कलर चॉइसेस बता देता हूं। अगर आप नॉर्मल पोलो कंसीडर करते हैं तो टोटल आपको सिक्स कलर चॉइसेस इसके अंदर अवेलेबल रहेंगी। अगर आप कंसीडर करते हैं polo G T तो आपको इसके अंदर तीन कलर ऑप्शंस आपको मिलेंगी। ग्रे कलर आपको अवेलेबल रहेगा, वाइट कलर अवेलेबल रहेगा और साथ ही एक रेड कलर आपको मिल जाता है। डिटेल्ड वॉक अराउंड स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले रेड बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन दबा दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियोस अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो आइए चलते हैं Volkswagen Polo के पास। बात करें गाड़ी की फ्रंट लुक्स की, जो फ्रंट लुक्स है गाड़ी की वो काफ़ी शानदार है, देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। स्टार्ट करें फ्रंट ग्रिल से। फ्रंट में आपको जो ग्रिल मिलेगी उसका साइज़ आपको कॉम्पैक्ट मिलेगा, लेकिन देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। जो लोअर आपको पार्ट मिलेगा ये क्रोम के अंदर मिलेगा, जो फ्रंट लुक्स को और ज़्यादा इंप्रूव करता है। और साथ ही आपको यहाँ पे G T की बैजिंग मिलेगी और सेंटर में आपको V W का लोगो अवेलेबल रहेगा और जो इसकी फिनिशिंग रहेगी वो भी काफ़ी शानदार आपको मिलेगी। बात करें गाड़ी के हेडलैम्प्स की, जो हेडलैम्प्स गाड़ी को गाड़ी के अंदर आपको मिलेंगे वो नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प्स मिलेंगे, लेकिन जो इनकी लाइट क्वालिटी है वो काफ़ी शानदार है। और साथ ही आपको ये स्पोर्टी ब्लैक बेजल के साथ अवेलेबल हो जाता है, जो गाड़ी को एक स्पोर्टी फील अवेलेबल कराता है, जिससे गाड़ी और ज़्यादा अच्छी लगती है। बिल्कुल उसी के नीचे की तरफ आपको यहाँ पे लोअर ग्रिल मिलेगी। जो लोअर ग्रिल है उसका डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है और यहाँ पे भी आपको ये क्रोम वर्क अवेलेबल रहेगा, जो अगेन गाड़ी की लुक्स को इम्प्रूव करता है। यहाँ पे आपको अवेलेबल रहेगा फॉग लैंप्स और साथ ही आपको कॉर्नर असिस्ट लाइट भी यहाँ पे अवेलेबल हो जाती है, जो असिस्ट करेगी कॉर्नरिंग में। जब आप टर्न करेंगे तो वो आपको एक्स्ट्रा असिस्ट करेगी, जो हेल्प करेगा सेफ्टी के अंदर। तो ये था front looks V W G T का। अब चलते हैं साइड प्रोफाइल में और बात करते हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल की। बात करें गाड़ी की साइड प्रोफाइल की, जो V W polo है वो एक प्रीमियम हैचबैक गाड़ी है। उसी के अकॉर्डिंग जो गाड़ी की लेंथ है वो काफ़ी अच्छी है, उनतालीस सौ इकहत्तर एम एम आपको गाड़ी की लेंथ मिलेगी। स्टार्ट करते हैं गाड़ी के टायर साइज से। जो टायर साइज आपको मिलेगा सिक्सटीन इंचेस टायर साइज आपको मिलेगा और जो टायर सेक्शन आपको मिलेगा one ninety five M M tyres की विड्थ रहेगी, जो काफ़ी अच्छी विड्थ है। और जो एलॉयज़ का आपको डिज़ाइन मिलेगा वो काफ़ी अच्छा यहाँ पे लग रहा है, जो देखने में काफ़ी शानदार लग रहा है। साथ ही आपको जो आउटर मिरर्स मिलेंगे वो उनका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा दिया गया है। और अपर जो पार्ट आपको मिलेगा ये ब्लैक फिनिश के साथ मिलेगा और यहाँ पे आपको एल ई डी ब्लिंकर्स मिलेंगे जिनका जो साइज़ है वो काफ़ी स्मॉल दिया गया है और जो देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। डोर हैंडल्स आपको बॉडी कलर्ड यहाँ पे अवेलेबल रहेंगे और जो बी पिलर आपको मिलेगा ये आपको मैट फिनिश के साथ मिलेगा, जो साइड प्रोफाइल को और ज़्यादा स्पोर्टी और ज़्यादा अच्छा बनाता है। वहीं अगर मैं बात करूँ गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की, जो ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलेगी गाड़ी के अंदर एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस आपको यहाँ पे अवेलेबल रहेगी। और साथ ही आपको यहाँ पे बैजिंग मिलेगी जीटी की। जैसे ये जो वेरिएंट है ये एक पेट्रोल वेरिएंट है तो यहाँ पे आपको टीएसआई की बैजिंग मिलेगी। अगर आप कंसीडर कर रहे हैं डीजल के अंदर तो आपको यहाँ पे बैजिंग मिलेगी टीडीआई की। तो ये था side profile V W Polo का। अब चलते हैं रियर प्रोफाइल में और बात करते हैं रियर प्रोफाइल की। बात करें गाड़ी के रियर प्रोफाइल की, जितना शानदार गाड़ी का फ्रंट है उतना ही शानदार आपको रियर लुक्स भी मिलेगा। स्टार्ट करते हैं बिल्कुल टॉप से। टॉप पे आपको यहाँ पे स्पॉइलर मिलेगा और जो स्पॉइलर का कलर आपको मिलेगा ये ब्लैक कलर के अंदर रहेगा, जो कॉन्ट्रास्ट में मिलेगा आपको ओ आर वी एम्स के साथ, जैसे जो साइड मिरर्स आपको मिल रहे थे उसके साथ में आपको मिलेगा। और ये काफ़ी अच्छा लगता है देखने में, जो रियर लुक्स को काफ़ी इंप्रूव करता है। रियर शील्ड पे आपको वाइपर वॉशर डिफॉगर का ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा और साथ ही यहाँ पे आपको बैजिंग मिलेगी वी डब्ल्यू जी टी की। अगर आप जैसे कंसीडर कर रहे हैं पेट्रोल तो जैसे यहाँ पे आपको टी एस I मिलेगा, अगर आप डीजल कंसीडर कर रहे हैं तो आपको टी डी I मिलेगा। साथ ही बात करें टेल लैंप्स की, जो टेल लैंप्स आपको मिलेंगे वो एल ई डी टेल लैंप्स आपको यहाँ पे अवेलेबल रहेंगे, जो देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। साथ ही आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाता है रियर पार्किंग सेंसर्स अवेलेबल हो जाता है और जो रियर बम्पर आपको मिलेगा वो सिंगल टोन के अंदर मिलेगा। बिल्कुल बेस में आपको यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं जो हेल्प करेंगे रात में आपकी ड्राइविंग को। और बूट एक्सेस करने के लिए एक आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा मिलेगा, आप जैसे इस लोगो को प्रेस करेंगे और यहीं से आप बूट को एक्सेस कर सकते हैं। जो बूट स्पेस है गाड़ी का वो भी आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। दो सौ अस्सी लीटर्स का आपको यहाँ पे बूट स्पेस अवेलेबल रहेगा। साथ ही आपको यहाँ पे एक कंप्लीट टूल किट अवेलेबल हो जाती है और जो स्पेयर व्हील आपको मिलेगा वो आपको चौदह इंचेस स्टील रिम के साथ यहाँ पे अवेलेबल रहेगा। साथ ही आपको यहाँ पे पार्शल ट्रे का ऑप्शन भी अवेलेबल हो जाता है। और जैसे ही आप देखेंगे जो बूट की ओपनिंग है उसकी हाइट भी काफ़ी अच्छी है। जैसे मेरी जो हाइट है वो फाइव टेन मेरी हाइट है, तो मेरे लिए काफ़ी अच्छा ये स्पेस अवेलेबल हो रहा है यहाँ पे। और इसको क्लोज करने के लिए आपको प्रॉपर यहाँ पे हैंडल्स मिलेंगे, तो आप इसको ईजिली क्लोज कर सकते हैं। तो ये था rear profile V W G T का। अब चलते हैं रियर सीट पे और चेक करते हैं रियर सीट कंफर्ट। बात करें डोर ट्रिम की, जो डोर ट्रिम आपको मिलेगा वो ऑल ब्लैक फिनिश के साथ मिलेगा, जो देखने में काफ़ी स्पोर्टी लगता है। जो इनर हैंडल्स आपको मिलेंगे ये सिल्वर फिनिश के साथ मिलेंगे, जो देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। अब चेक करते हैं गाड़ी का स्पेस।
जो सिटिंग है गाड़ी की वो काफ़ी शानदार है, आपको थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा मिलता है। लेग रूम भी आपको नॉर्मल यहाँ पे अवेलेबल रहेगा। जो फ्रंट सीट है वो मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट की है, मेरी ड्राइविंग पोजीशन के अकॉर्डिंग। और साथ ही यहाँ पे आपको एक बोतल होल्डर मिल जाता है, अगर आप बोतल कैरी करना चाहते हैं तो यहाँ पे उसको कैरी कर सकते हैं। साथ ही जो हेडरेस्ट आपको मिलेंगे यहाँ पे एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको अवेलेबल रहेंगे, आप अपने कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग इनको एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये था rear sitting space V W G T का। अब चलते हैं ड्राइवर सीट पे और चेक करते हैं ड्राइवर सीट। ड्राइवर सीट पे चलने से पहले मैं आपको गाड़ी की की दिखा देता हूँ। गाड़ी के अंदर आपको दो कीज़ अवेलेबल रहेंगी, एक आपको फोल्डेबल की मिलेगी और जो सेकंड आपको की मिलेगी वो नॉर्मल की मिलेगी। फोल्डेबल की पे आपको तीन कंट्रोल्स मिलेंगे, लॉक, अनलॉक और साथ ही बूट एक्सेस के लिए आपको पे आपको एक्स्ट्रा बटन अवेलेबल हो जाता है। बात करें फ्रंट डोर ट्रिम की, जैसे मैंने आपको बताया कि जो आपको इंटीरियर्स मिलेंगे वो ऑल ब्लैक इंटीरियर्स मिलेंगे, तो ये भी आपको कंप्लीट ऑल ब्लैक मिलेगा। यहाँ पे आपको कंट्रोल्स मिलेंगे मिरर्स के, मिरर्स जो रहेंगे वो इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल रहेंगे और इलेक्ट्रिकल फोल्डेबल रहेंगे। यहाँ पे आपको कंट्रोल्स मिल जाता है डोर्स लॉक और अनलॉक के लिए। ऑल फोर पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाते हैं और यहाँ पे आपको एक बॉटल होल्डर का ऑप्शन अवेलेबल हो जाता है। अब चेक करते हैं सीट। जो सीट आपको मिलेगी वो हाइट एडजस्टेबल यहाँ पे अवेलेबल हो जाती है, आप इसको अप डाउन अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। साथ ही जो स्टीयरिंग आपको मिलेगा वो टिल्ट एडजस्टेबल और साथ ही टेलीस्कोपिक भी यहाँ पे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही यहाँ पे बात करते हैं कंट्रोल्स की। यहाँ पे आपको कंट्रोल्स अवेलेबल हो जाते हैं। अगर आप हेडलाइट्स ऑन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कंट्रोल्स मिलेंगे, फॉग लैंप्स का कंट्रोल आपको यहाँ पे मिलेगा और हेडलैम्प लेवलिंग का ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल हो जाता है। जो स्टीयरिंग आपको मिलेगा वो एक आपको स्पोर्टी फील देगा, उसकी जो ग्रिपिंग है, उसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी शानदार है। यहाँ पे आपको एक ग्लॉसी फिनिश मिलेगी जो देखने में काफ़ी अच्छी लगती है और सेंटर में आपको वी डब्ल्यू का लोगो यहाँ पे अवेलेबल रहेगा। इधर आपको कंट्रोल्स मिलेंगे म्यूजिक सिस्टम के, आप वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं, ट्रैक चेंज कर सकते हैं, म्यूट कर सकते हैं, ये सभी कंट्रोल्स यहाँ पे अवेलेबल रहेंगे। और इधर की तरफ आपको कंट्रोल्स मिलेंगे वॉइस कमांड के और साथ ही आपको डी I S के कंट्रोल्स भी यहाँ पे अवेलेबल हो जाते हैं। एक जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ गाड़ी के अंदर, वो जैसे आप नीचे की तरफ देखेंगे तो आपको ये स्पोर्टी पैडल्स आपको यहाँ पे अवेलेबल रहेंगे जो देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। जैसे ये जो गाड़ी है ये पेट्रोल है, तो पेट्रोल के अंदर आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ही अवेलेबल रहेगा और जो पेडल्स है वो स्पोर्टी आपको मिलेंगे। डीजल के अंदर आपको मैनुअल अवेलेबल हो जाता है। अब बात करते हैं डी I S की। जो डी I S मिलेगा आपको वो देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा, बिल्कुल क्लासिक सा आपको ये अवेलेबल रहेगा। इधर आपको स्पीडोमीटर मिलेगा, सेंटर में आपको डी I S मिलेगा जिसके अंदर आपको दिखाएगा गाड़ी के अंदर कितना फ्यूल है, कितने किलोमीटर आप ट्रैवल कर सकते हैं। और इधर आपको मिलेगा आर पी एम मीटर।
जो पैनल है वो काफ़ी बिल्कुल क्लासिक सा है, सिंपल सोबर, जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। अब बात करते हैं सेंट्रल कंसोल की। बिल्कुल टॉप से करते हैं स्टार्ट। आपको यहाँ पे एसी वेंट्स मिल जाते हैं, साथ ही जो एसी वेंट्स की आपको ये फिनिश मिलेगी ये सिल्वर एक्सेंट के साथ मिलती है, जो देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। यहाँ पे आपको कंट्रोल्स मिल जाते हैं E S P on off के लिए, डिफोगर्स का कंट्रोल आपको यहाँ पे मिल जाता है और बिल्कुल उसी के नीचे की तरफ आपको कंट्रोल यहाँ पे म्यूजिक सिस्टम मिल जाएगा। सेवन इंचेस टच स्क्रीन आपको म्यूजिक सिस्टम मिलेगा, जिसके अंदर आपको पेन ड्राइव, रेडियो, ये सभी ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे। यहाँ पे आपको मिलेगा यू एस बी का ऑप्शन, सेंटर में आपको ऑक्स और इधर एस डी कार्ड का ऑप्शन अवेलेबल हो जाता है। जैसे आप ये देख रहे हैं, जो इल्यूमिनेशन आपको मिलेगी वो रेड कलर की आपको इल्यूमिनेशन मिलेगी, जो देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। बिल्कुल उसके नीचे की तरफ आपको यहाँ पे ऑटो एसी का पैनल मिल जाता है, आप यहाँ से एसी अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। बात करें गाड़ी के डैशबोर्ड की, जो डैशबोर्ड आपको मिलेगा वो ऑल ब्लैक इंटीरियर्स के साथ मिलेगा और जो डैशबोर्ड ये आपको मटेरियल की क्वालिटी मिलेगी वो भी काफ़ी शानदार आपको मिलेगी। चेक करते हैं ग्लो बॉक्स, जो ग्लो बॉक्स का स्पेस भी आपको मिलेगा वो भी काफ़ी अच्छा मिलेगा। साथ ही आपको इल्यूमिनेशन यहाँ पे अवेलेबल हो जाता है और ये जो ग्लो बॉक्स रहेगा ये कूल्ड ग्लो बॉक्स आपको मिलेगा। साथ ही जो I R V M आपको मिल रहा है ये आपको नॉर्मल मिलेगा, डे नाइट का ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल नहीं रहेगा। तो ये था इंटीरियर्स polo gt के। अब बात करते हैं सेफ्टी की और इंजन स्पेसिफिकेशन की, तो आइए चलते हैं। बात करें गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स की, जो बिल्ड क्वालिटी है वो सभी जानते हैं कि Volkswagen top पे है बिल्ड क्वालिटी वाइज, जो सेफ्टी है वो काफ़ी शानदार आपको मिलेगी। वहीं अगर मैं बात करूँ स्टैंडर्ड फीचर्स की, तो dual airbag, driver side, passenger side, A B S brakes with E B D, rear parking sensors, तो ये सभी सेफ्टी फीचर्स आपको स्टैंडर्ड रहेंगे जो सभी वेरिएंट्स में आपको अवेलेबल हो जाते हैं। साथ ही आपको यहाँ पे ई एस पी भी अवेलेबल हो जाता है। अब बात करते हैं गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशन की। जैसे मैंने आपको बताया जो जीटी है वो आपको पेट्रोल और डीजल दोनों इंजन ऑप्शंस में अवेलेबल रहेगी। ये एक पेट्रोल इंजन है, मैं आपको एक बार इंजन दिखाना चाहूँगा जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, जो एक काफ़ी पावरफुल इंजन है, जो है one point two litres engine आपको मिलेगा, जो पावर जनरेट करता है एक सौ पाँच पी एस की। साथ ही जो गाड़ी का टॉर्क आपको मिलेगा वो मिलेगा एक सौ पचहत्तर न्यूटन मीटर्स का आपको टॉर्क मिलेगा। साथ ही जो ए आर आई माइलेज है गाड़ी की वो आपको सत्रह पॉइंट दो एक के एम पी एल की यहाँ पे माइलेज मिलेगी। और अगर आप ड्राइव कर रहे हैं सिटी में तो सिटी में जो माइलेज क्लेम करते हैं ग्यारह पॉइंट तीन चार के एम पी एल की माइलेज क्लेम करते हैं। और साथ ही अगर आप कंसीडर कर रहे हैं डीजल के अंदर तो डीजल में आपको मिलेगा T D I engine, one point five litre T D I engine, जो पावर जनरेट करता है एक सौ दस पी एस की और जो गाड़ी का टॉर्क मिलेगा आपको दो सौ पचास न्यूटन मीटर्स का आपको टॉर्क मिलेगा। साथ ही जो कंपनी माइलेज क्लेम करती है इक्कीस पॉइंट चार नौ के एम पी एल की माइलेज क्लेम करती है। और जो गाड़ी के साथ आपको स्टैंडर्ड वारंटी मिल रही है वो फोर इयर्स, चार साल और एक लाख किलोमीटर की आपको स्टैंडर्ड वारंटी मिल रही है।
साथ ही आपको वी डब्ल्यू चार साल का रोड साइड असिस्टेंस अवेलेबल करा रहा है, या तो चार साल या फिर एक लाख किलोमीटर। और साथ ही जो पेंट क्वालिटी है वो भी काफ़ी शानदार आपको मिलेगी, जो कंपनी आपको तीन साल की पेंट की यहाँ पे साथ में वारंटी भी अवेलेबल कराती है। अब बात करते हैं गाड़ी के प्राइसिंग की। अगर आप कंसीडर करते हैं पेट्रोल के अंदर, जो पेट्रोल में आपको प्राइस रहेगा नौ लाख उनसठ हज़ार पाँच सौ रुपये आपको इसके लिए पे करना पड़ेगा। और अगर आप कंसीडर करते हैं डीजल के अंदर, तो डीजल में आपको जो अमाउंट रहेगा नौ लाख बहत्तर हज़ार गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस रहेगा। ये जो प्राइजेज हैं ये दिल्ली एक्स शोरूम प्राइजेज हैं। तो ये था हमारा एक complete detailed walk around Volkswagen G T का। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और साथ ही अगर आप चाहते हैं कि हम रिव्यू करें आपकी फेवरेट गाड़ी का तो हमें कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। और अगर आप ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं वी डब्ल्यू जी टी तो हमें कमेंट्स में लिख के बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा जी टी को लेकर, ताकि जो नए बायर्स हैं उनको इससे फीडबैक मिले, उनको हेल्प हो सके। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।